धौलपुर के दिहोली थाना क्षेत्र के मरैना कस्बे में रविवार रात शराब के नशे में धुत चाचा ने अपने ही भतीजे और उसकी पत्नी की लाठी डंडों से बेरहमी से पिटाई कर दी। पिटाई में घायल पति पत्नी को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अस्पताल में भर्ती घायल चंद्रगुप्त मौर्य उम्र 29 साल पुत्र रमेश चंद्र मौर्य ने बताया कि वह रोज की तरह फेरी लगाकर घर पहुंचा था। घर पर उसकी पत्नी सर्वेश मौर्य उम्र 27 साल उसके लिए जैसे ही खाना लेकर आई, उसी समय पास में रहने वाले चाचा ओमी मौर्य ने शराब के नशे में धुत होकर गाली गलौज शुरू कर दी। चाचा के द्वारा दी गई गाली गलौज का पति पत्नी द्वारा विरोध किए जाने पर आरोपी नाराज हो गया, जिसके बाद आरोपी ने पति पत्नी की बेरहमी से मारपीट कर दी। मारपीट में घायल पति पत्नी को पुलिस की मदद से जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। थाना प्रभारी बीधाराम अम्बेश ने बताया कि घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मामला गृह क्लेश का है, जिसको लेकर जांच की जा रही है। आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। Bureau report, VIRAT 24 news.